Hi everyone, my name is shivansh bhasin, welcome back to the channel the investrology. So guys, आज की एक्सपायरी बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव थी। हम लोगों ने कल डिस्कस करा था कि मार्केट डेफिनेटली एक मोमेंटम नीचे की तरफ कर सकता है बिकॉज एक पुट राइटर्स और कॉल राइटर्स के बीच में फाइट चल रही है एंड जिस तरफ भी वो ब्रेकडाउन या ब्रेकआउट करेगा, जिस तरफ भी शुरुआत में मोमेंटम आएगी, वहाँ पे ज़्यादा चांसेस है कि वो एक बड़ी फॉल या बड़ी एक अप मूव कर सकता था। और लास्ट में हमने बोला था कि एक फॉल ही हम एक्सपेक्ट करके चलेंगे बैंक निफ्टी के अंदर, जो कि एक अच्छी इंप्रेसिव मूव थी। उसे हम लोगों ने कैप्चर तो कर लिया है, बट और जो तीन स्टॉक्स मैंने और दिए थे उसमें से एक स्टॉक लिंडा इंडिया ब्रेकआउट दिया, उसने बहुत अच्छा परफॉर्म करा, ऑलमोस्ट हंड्रेड पॉइंट्स ऊपर गया था, जो मैंने as a B T S T trade Telegram पे भी दिया था, उस पर हमें बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ। इसके अलावा दो स्टॉक्स और दिए थे, वो हमारे बाय लेवल पे आई नहीं, जिसके ऊपर मैंने आपको सजेस्ट करा था, तो उस पर कोई ट्रेड सजेस्ट नहीं हो पाया। बट इसके अलावा मैंने महिंद्रा सी आई ई आप लोगों को आज Telegram Channel पे बताया था, जो बहुत अच्छा परफॉर्म करा, ऑलमोस्ट टेन परसेंट तक ऊपर गया था। तो वो स्टॉक आज भी है, आप अभी भी बाय कर सकते हैं, अगर डिप आती है तो और अच्छे से बाय कर सकते हैं। तो एक बार चलते हैं कि कल फ्राइडे के सेशन क्या रह सकता है, क्या मार्केट परफॉर्म कर सकती है, और मंडे को हम स्टार्ट करने वाले हैं, जो मैंने आपको बताया था कि कैसे कोई भी स्टॉक्स के हम ऑप्शंस ले पाएँ, उस पर क्या स्ट्रैटेजीज को इम्प्लीमेंट कर पाएँ, वो हम लोग मंडे से स्टार्ट करेंगे। तो चलते हैं अपने ट्रेडिंग सेटअप की तरफ। तो हम लोग अपने ट्रेडिंग सेटअप पे आ चुके हैं एंड यहाँ पे मैंने निफ्टी का चार्ट ओपन कर दिया है। तो लास्ट पे अगर आप चेक करोगे ना, तो नवंबर ट्वेंटी ट्वेंटी टू पे, अराउंड लास्ट नवंबर पे, यहाँ पर हम लोगों को एक अच्छी खासी अप मूव दिखी थी and after that it take a very good retracement at sixty one percent. After that it gave a very good move. यहाँ पर इसने एक बहुत अच्छी मूव दी, अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक नहीं कर पाया ना, again it's trying to come to this particular level जहाँ तक इसने रिट्रेसमेंट लिया था, विच इज सिक्सटी वन परसेंट। अब अगर ये लेवल एक इंपॉर्टेंट लेवल डेफिनेटली हो सकता है, अगर ये लेवल ब्रेक डाउन होता है तो हम लोग एक ज़्यादा फॉल एक्सपेक्ट कर सकते हैं, जो कि मोस्ट मोस्ट प्रोबेबली अपने प्रीवियस रिसेंट लो तक आ सकती है, जो कि एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास का होगा। सो मेक श्योर हमें ये चीज़ भी चेक करनी होगी। अब यहाँ पे दो सिनेरियो है, आप देख सकते हैं कि ये एक पॉसिबल रेजिस्टेंस था, ना कि ये वाला पर्टिकुलर लेवल था। So there is might be chance कि शायद वो एक कल ब्रेकडाउन दे, फॉल्स ब्रेकडाउन दे एंड नेक्स्ट कैंडल जो हो सकती है वो इस जोन के अंदर दोबारा एंटर कर जाए, market then starts try to go up और इस रेजिस्टेंस तक पहुंच सकती है। या तो दूसरा सिनेरियो हो सकता है कि इसके नीचे जाती है, नेक्स्ट कैंडल भी नीचे ही जाती है, तो वहां पे हमें एक सिंपल सिनेरियो ट्रेड मिल सकता है जो कि मोस्ट प्रोबेबली एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड तक लेकर जा सकता है मार्केट को। ठीक है, सो ये दो चीज़ें चेक करनी है। लास्ट सिनेरियो है कि इस मार्केट के नीचे जाएगा ही नहीं, अपने सपोर्ट को ब्रेक ही नहीं करेगा एंड कल एक माइनर गैप अप ओपनिंग देखने को मिल सकती है और मार्केट ऊपर जा सकता है। अब गैप अप ओपनिंग मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आप अगर आप यूएस थर्टी का चेक करोगे तो वहाँ पर एक फॉल आएगा, ऑलमोस्ट फोर हंड्रेड प्लस पॉइंट्स की एक गिरावट आज हम लोग देखने को मिल रही है।
बट जिस तरीके से अभी भी सिनेरियो लग रहा है कि इतनी जल्दी और बहुत आसानी से अगर हमारी मार्केट को गिरना है तो गिरेगी नहीं। पहले हम लोगों को एक फॉल्स ब्रेकडाउन या एक दिखाएगी कि हाँ ये एक ब्रेकडाउन था बट वो रिकवर कर रही है, एंड आफ्टर दैट एक रेंज बाउंड सेशन के बाद ही मार्केट गिर सकती है। तो मोस्ट प्रॉबेबली ये एक जोन बन सकता है एक रेंज बाउंड सेशन का, and after that market fall कर सकती है। अभी ओपन इंटरेस्ट डाटा में दिखाने के लिए कुछ खास है नहीं बिकॉज आज ही एक्सपायरी हुई है। सो फ्राइडे को हम लोग कल चेक करते हैं, मंडे के लिए हम लोग ओपन इंटरेस्ट का डाटा भी चेक करते हैं। सो एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ बैंक निफ्टी। So on bank Nifty two hours time frame, let me just show you. On a two hours time frame, uh, I've suggested you uh, in earlier video कि एक राइजिंग वेज पैटर्न बना है जिसका एक ब्रेकडाउन ही होगा और वो एक ब्रेकडाउन करेगा। कल मैंने आप लोगों को एक पैटर्न दिखाया था फॉलिंग वेज का आइशर मोटर्स के अंदर, जिसके ऊपर एक ब्रेकआउट आएगा तो हम बाय कर सकते हैं। वो आया नहीं बट इसके अंदर एक ब्रेकडाउन आ गया बैंक निफ्टी के अंदर जो हमें एक ट्रेड मिल चुका। यहाँ पर आप चेक कर सकते हो कि ये एक इंपॉर्टेंट लेवल था ना। After that on thirty minutes time frame ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट लेवल था जिसको भी ब्रेक इसने करा है। अब लास्ट ये पर्टिकुलर लेवल है जो कि एक सपोर्ट थ्री लेवल है जो कि काम कर रहा है। अगर इस लेवल के नीचे जाता है तो definitely our next target should be this particular level जहां पर मल्टीपल पॉज हमें देखने को मिले हैं, ऑलमोस्ट अराउंड forty three thousand rupees के आसपास ईजिली आ सकता है। सो मेक श्योर आप इसको भी वॉच करके चल सकते हैं, ठीक है। सो इसके नीचे ही हमें एक शॉर्ट ट्रेड एज्यूम करना है। इसके नीचे ऊपर अगर ट्रेड कर रहा होता है तो most probably market sideways trend भी कर सकती है, तो ये चीज़ भी हमें चेक करना है। लास्ट आवर के अंदर शायद कुछ बाइंग या सेलिंग हो बिकॉज मंडे ट्रेड्स के लिए, अदरवाइज कल मॉर्निंग का सेशन अगर इसके नीचे नहीं जाता तो साइडवेज ही रह सकता है, ये चीज़ चेक करना है। So first stock is PEL, Piramal Enterprises. So let me open a weekly time frame for you. मैं आपको स्टॉक जो आपको दे रहा हूँ वो कल तो परफॉर्मेंस दे सकते हैं अगर मार्केट ज़्यादा नहीं गिरी, बट ये विद इन अ वीक आप लोगों को और अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं, तो एज अ स्विंग ट्रेड आप इसे लेकर चल सकते हैं। सो राइट नाउ अगर आप चेक करोगे तो अक्टूबर से ये कंटिन्यूसली अपने हाई लेवल पे ही फॉल करना स्टार्ट करा है ना, ऑलमोस्ट अपने लो तक आ चुका था, ऑलमोस्ट forty five percent to forty percent तक ये गिरावट कर चुका था, ठीक है। And after that it finally created a double bottom pattern. एक हम लोगों को बहुत प्यारा आरएसआई का बुलिश डाइवर्जेंस भी देखने को मिल रहा है। तो मोस्ट प्रॉब्ली यहाँ पर अब आप चेक कर सकते हो that it created a very good fall and it created a bullish head and shoulder pattern, ठीक है। आप चेक कर सकते हो this is the first shoulder, second shoulder and this should be our right shoulder, ठीक है। सो हेड एंड शोल्डर पैटर्न इसने डेवलप करा है, डेफिनेटली बहुत अच्छा एक ब्रेकआउट आ सकता है ऑन अ डेली टाइम फ्रेम। आज वॉल्यूम्स भी राइज अप करे हैं एंड आई पर्सनली थिंक ये डबल बॉटम और ये जो नेक लाइन है इसके ऊपर अगर जाना ट्रेड करता है तो एक अच्छी मोमेंटम ये पर्टिकुलर स्टॉक दे सकता है। सो मस्ट वॉच स्टॉक है, हम लोग बाय कर सकते हैं इसे अबव नाइन ट्वेंटी फोर रुपीज़ के ऊपर अगर ये सस्टेन करता है ना, target should be around nine seventy के आसपास तक का, जो कि कल इंट्राडे या एज अ बीटीएससी ट्रेड हमें मिल सकता है। बट मैं इसके टारगेट्स और ऊपर इलेवन हंड्रेड प्लस के ही मान के चल रहा हूँ। तो इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट में रख सकते हैं। Our next stock is Mahindra C I.
ये पर्टिकुलर स्टॉक मैंने आज आप लोगों को सजेस्ट करा था अराउंड 40303 पे एंड मेरा टारगेट्स फोर थ्री हंड्रेड and fourteen ही था। So let me open a 15 minutes time frame for you. On 15 minutes time frame as you can see it here, एक अच्छा ब्रेकआउट आया। ये एक पर्टिकुलर लेवल था जिसके ऊपर हमें क्लोजिंग चाहिए थी। जैसे इसके ऊपर यहाँ से निकलना स्टार्ट करा, we suggested and 314 हमारा टारगेट था जो कि बहुत ईजिली हमें देखने को मिल गया। अब ये पर्टिकुलर स्टॉक पे ऐसा मैंने क्या देखा, तो आप यहाँ चेक कर सकते हैं कि एक बहुत प्यारा हेड एंड शोल्डर पैटर्न यहाँ पर डेवलप हुआ है जिसका ब्रेकआउट ऑलमोस्ट ये दे चुका था अक्टूबर के मंथ पे। आफ्टर that ये नीचे आना स्टार्ट हुआ, अपने रेंज बाउंड सेशन के अंदर चला गया एंड बहुत तेजी से ये फॉल करते रहा, ठीक है। Almost 1 2 3 4 7, almost more than 10 weeks तक ये एक रेंज बाउंड सेशन, एक फॉलिंग सेशन के अंदर रहा। But finally it created a very good bullish flag pattern. इस बुलिश फ्लैग पैटर्न का इसने ब्रेकआउट दिया, वॉल्यूम मार्केट प्रोफाइल एनालिसिस के ऊपर जाके इसने अपनी जैसी क्लोजिंग करी, we suggested a buy to you. So अब मुझे लगता है कि एक बहुत अच्छे टारगेट ये दिखा सकता है। फर्स्ट टारगेट जो मैं मान के चल रहा हूँ that is 370 and next target is 400 rupees. तो as a swing trade opportunity ये पर्टिकुलर स्टॉक हमें दे सकता है। सो मेक श्योर आप इसे अपनी वॉच लिस्ट के अंदर ऐड कर सकते हो। ओवरबॉट अभी भी नहीं हुआ, ऑलमोस्ट अभी ये 60 के आर एस आई के आसपास ही ट्रेड कर रहा है एंड अभी भी इसमें बहुत ज़्यादा चांसेस हैं ऊपर जाने के लिए। तो ये दो स्टॉक्स मैंने बता दिए। Our last stock is Linde India जो मैंने आप लोगों को कल ही दिया था एंड आज तो इसने अच्छा आउट परफॉर्म ही दिया है मोस्ट प्रोबेबली, आप चेक कर सकते हैं। इस लेवल के ऊपर we suggested you this should be our target. आज का टारगेट तो ऑलमोस्ट आ चुका था बट अभी भी टारगेट बचा हुआ है ऑलमोस्ट 40 प्लस पॉइंट्स का, तो I thought कि हम इसे अभी भी दे सकते हैं। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, let me just show you. एक बहुत अच्छा फॉलिंग, uh, चैनल पैटर्न का ब्रेकआउट उसने दिया, अपने प्रीवियस रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट्स देके ऊपर जा रहा है एंड सिस्टमैटिकली ऊपर जा रहा था, मार्केट नीचे जा रही थी बट ये एक अच्छी मोमेंटम पे ऊपर जा रहा था। सो, यहाँ पर हम अगर देखें तो एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल पैटर्न भी बना हुआ था on a weekly time frame, जिसका बहुत अच्छे तरीके से इसने ब्रेकआउट भी दिया है। सो I personally think एक अच्छी लेवल्स दिखा सकता है। Let me open a 1 hour time frame for you and इसके अंदर आप चेक कर सकते हो। क्लियर बेसिस पे एक बुलिश पेनेंट पैटर्न था जिसका ब्रेकआउट दिया था इस लेवल पे we suggested, ठीक है। सो मोमेंटम अच्छी हो गई है। तो कल अगर बाय चांस देखिए, सी राइट now अभी एक बहुत अच्छे रेजिस्टेंस लेवल पे भी अटका हुआ है, तो there might be कि कल ये एक फॉल दिखाए और एक बाइंग ऑन डिप्स की सलाह दे सकता है। लास्ट दो ढाई बजे तक भी ये फॉल करते रहे या साइडवेज रहे और बट लास्ट मोमेंटम पे ये ऊपर की तरफ जाना अगर स्टार्ट भी करता है तो भी हम इसकी तरफ एक पोजीशन बना सकते हैं और एक बड़ी मोमेंटम दिखा सकता है। So that's it for today guys. कल फ्राइडे का सेशन I hope आप लोगों के लिए अच्छा रहा है। Make sure to like this video, subscribe to our channel and comment करके बताना कि और क्या क्या चेंजेस कर सकते हैं एंड कौन से स्टॉक्स के बारे में आप लोग पूछ सकते हैं। Have a good day guys, bye bye.